ओके गाइस तो हम CONTRACEPTIVE METHODS का टेम्परेरी मेथड का पहला barrier method हम पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। पहला जो है barrier method है गाइस, जिसमें जिसमें फिजिकल मेथड आता है, ठीक है। फिजिकल मेथड को हम मैकेनिकल मेथड भी कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें कोई क्रीम्स एंड जेलीज यूज़ नहीं होती हैं, ठीक है। इसे आप केमिकली फिजिकली यूज़ करते हैं, यानी कि आप इसे बॉडी पे अपने फिट करते हैं या पहनते हैं, ठीक है। तो फिजिकल मेथड जो होते हैं वो मेल एंड फीमेल दोनों के लिए होते हैं, ठीक है। और पहला जो फिजिकल मेथड है वो है condom, जिसके बारे में सबको मालूम है, ठीक है। ये लैटेक्स से बना हुआ होता है, ठीक है। एक्सट्रीमली थिन रबर शीट, बहुत ही पतली फिल्म का ये बना होता है, बहुत ही पतली सी लेयर होती है इसकी, ठीक है, एक्सट्रीमली थिन होता है। जो कॉमन ट्रेड नेम है जिसके नाम से ये नॉर्मली जो मिलता है वो है निरोध। निरोध नाम से ये कॉमनली मार्केट में अवेलेबल है, ठीक है। तीन ब्रांड्स के नाम से अवेलेबल है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इंट्रोड्यूस किया था, जिसमें ड्राई निरोध है, ठीक है, डीलक्स निरोध है। डीलक्स निरोध जो होते हैं ल्यूब्रिकेटेड निरोध होते हैं। ल्यूब्रिकेटेड निरोध वो होते हैं जो ईजिली आप इसे इरेक्ट पेनिस पे प्लेस कर सकते हैं, और साथ ही साथ ल्यूब्रिकेशन में स्पर्मीसाइड्स भी होती है, जिसकी वजह से अगर इनके अगर स्पर्मीसाइड के कांटेक्ट में कोई भी स्पर्म आता है तो वो वहीं पर किल हो जाता है, ठीक है। और सुपर डिलक्स निरोध में क्या होता है कि इनकी जो थिन क्वालिटी होती है, ठीक है, जो प, जो पतला रबर होता है वो और भी ज़्यादा थिन होता है, जिसका एरिया जो होता है 0.03 टू 0.4 mm होता है, ठीक है। ये भी ल्यूब्रिकेटेड होते हैं, जिसमें पॉसिबिलिटी है कि स्पर्मीसाइड्स ऑलरेडी उसमें प्रेजेंट हो, और ये कलर्ड होते हैं, ठीक है। आ, ये हो गए तीन टाइप के निरोध जो गवर्नमेंट के द्वारा अवेलेबल हैं, ठीक है। ये कैसे पहना जाता है, ये fitted on the erect penis, ठीक है। और ये बहुत इफेक्ट, मोस्ट इफेक्टिव होते हैं अगर आप इसे स्पर्मिसाइडल जेलीज या क्रीम के साथ यूज़ करें। स्पर्मिसाइडल जेलीज या क्रीम क्या है, ये केमिकल मेथड है, ये भी barrier method में आते हैं, लेकिन ये केमिकल मेथड है। तो यानी कि आप इसे condom को एक किसी केमिकल मेथड के साथ कंबाइन करके यूज़ करेंगे तो इफेक्टिवनेस बढ़ जाती है एंड प्रोबेबिलिटी है कि हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव हो, ठीक है। तो इसके एडवांटेजेस क्या है, यानी कि इसके यूज़ कैसे क्या है, प्रॉफिट क्या है। एक्सपेंसिव नहीं होता है, इजीली अवेलेबल होता है, आप ओवर द काउंटर जाके आप इसीलिए बिन, बिना किसी प्रिस्क्रिप्शन के इसे ख़रीद सकते हैं, ठीक है। सेफ़ होता है, इजी टू यूज़ होता है, आराम से आप यूज़ कर सकते हैं, आपको इसको यूज़ करने की किसी की मदद नहीं लेनी है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। प्रोडक्शन, ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ जैसे कि एसटीडी या फिर एच I V AIDS से प्रोटेक्ट करता है आपको, ठीक है। लाइट होता है, कॉम्पैक्ट होता है, ईजिली डिस्पोज, यानी कि आप इसे यूज़ करके आप इजीली डिस्पोज कर सकते हैं, ठीक है। और ये वन टाइम यूजेज होता है, ठीक है। डिसएडवांटेज में क्या होता है कि पॉसिबिलिटी है कि ड्यूरिंग सेक्सुअल इंटरकोर्स ये स्लिप हो सकता है, यानी कि निकल सकता है, ठीक है, अपनी जगह से हट सकता है, फट सकता है, टीयर हो सकता है, स्लिप और टीयर ड्यूरिंग क्वाइटस, ठीक है, if not use करें, अगर आपने इसे प्रॉपरली यूज़ नहीं किया है, ठीक है। कुछ लोगों में इसमें इसके रबर की वजह से सेंसिटिविटी सेंसिटिविटी भी फाइंड की गई, यानी कि एलर्जिक रिएक्शन फाइंड। ये बहुत रेयर केसेस में होता है कि लोग रबर से सेंसिटिव होते हैं, तो not everybody, ठीक है, लेकिन कॉमन फ्यू केसेस हैं, ठीक है। एंड लोगों का कहना है कि ये जो नॉर्मल सेक्स सेंसेशंस होते हैं या नॉर्मल सेक्स सेंसेशंस होते हैं, उसकी जो नेचुरल फीलिंग होती है उससे ये इंटरफेयर करता है, डिस्टर्ब करता है, ठीक है। तो ये हो गया condom, ठीक है, इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज। तो मेल condom गाइस जो होता है ये नॉर्मली या तो अनरोल्ड आता है या रोल्ड, ये अनरोल्ड condom है, ठीक है, ये एज it is आपको मिलेगा, या फिर रोल्ड condom आता है जिसे आपको इरेक्ट पेनिस पे अनरोल करना होता है, ठीक है। एंड गाइस फीमेल कॉन्डम्स भी अवेलेबल हैं, but it is better to use male condoms because female condoms को ईजिली जो है इंसर्ट करना आसान नहीं होता है, ठीक है। फीमेल कॉन्डम्स में एक साइड क्लोज्ड होती है, एक साइड ओपन होती है। जो क्लोज्ड साइड होती है वो सर्विक्स एरिया में जाके इंसर्ट होती है, ठीक है। तो गाइस हमने सर्विक्स, हमने यूट्रस का स्ट्रक्चर हमने देखा था, ठीक है। तो यूट्रस का स्ट्रक्चर में जो यूट्रस एरिया होता है गाइस, ठीक है, जो यूट्रस एरिया होता है, ठीक है, यहाँ पर सर्विक्स होता है, सर्विक्स एरिया जो होता है ये थिन होता है, और ये यहाँ पर जो है ये सर्विक्स एरिया है गाइस, ठीक है, और ये वेजाइनल एरिया है, ठीक है। तो स्पर्म यहाँ जाके डिपॉजिट होते हैं। तो ये जो सर्विक्स एरिया आप देख रहे हैं, ये जो है ये हिस्सा यहाँ आके फिट हो जाता है, ठीक है, और ये इसे ढक देता है। और ये फिट होने की वजह से क्या होता है कि स्पर्म की एंट्री यूट्रस में हो नहीं पाती है, यानी कि फर्टिलाइजेशन पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से ये स्पर्म की एंट्री को कंट्रोल करता है, तो इस तरीके से ये बैरियर का काम करता है, ठीक है। मेल कॉन्डम्स भी सेम काम करते हैं, लेकिन मेल कॉन्डम्स सर्विक्स एरिया में नहीं पहने जाते, मेल कॉन्डम्स मेल यूज करते हैं ऑन इरेक्ट पेनिस, जिस जिससे क्या होता है कि स्पर्म का डिपोजिशन कॉन्डम्स के अंदर ही रहता है और वेजाइनल एरिया में कहीं पर डिपोजिशन नहीं होता है, जिसकी वजह से स्पर्म की एंट्री यूट्रस में बैन हो जाती है, ठीक है। तो ये हो गए condom, ठीक है। अब हम बात करते हैं diaphragm की, ठीक है। तो diaphragm गाइस क्या होते हैं, diaphragm जो होते हैं वेजाइनल बैरियर होते हैं जो कि फीमेल्स यूज करती हैं, ठीक है। सिंथेटिक रबर से ये बना हुआ होता है, इसका डायमीटर 5 टू 10 सेंटीमीटर होता है। देख रहे हैं आप diaphragm क्या, इसे आप डच कैप भी कहते हैं, डच कैप, क्योंकि ये डच लोग जो कैप पहनते थे ये उसकी तरीके से दिखता है, सिमिलर शेप का होता है, ठीक है।
फ्लेक्सिबल रिम होती है, ये जो रिम होती है ये फ्लेक्सिबल होती है, ठीक है, मेड अप ऑफ स्प्रिंग या मेटल की बनी होती है ताकि ये अपनी जगह पर इसकी पोजीशन पे फिक्स रहे, ठीक है। Inserted in vagina during coitus, vagina में इसे इंसर्ट किया जाता है, कहाँ पर? सर्विक्स एरिया में, ठीक है, इस एरिया में इसे इंसर्ट किया जाता है, ये यहाँ जाके कैप की तरह फिट हो जाती है, ठीक है, ये यहाँ पे कैप की तरह फिट हो जाती है, इस एरिया में कैप की तरह फिट हो जाती है, ठीक है, सर्विक्स एरिया, ठीक है, इस एरिया में फिट हो जाती है, ठीक है। और should not remain in vagina for more than six hours, ठीक है। तो ये रीयूजेबल है, ड्यूरिंग ड्यूरिंग सेक्सुअल इंटरकोर्स आप इसे यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद आप रिमूव कर सकते हैं, बट ये छः घंटे से ज़्यादा अगर रह जाती है तो इसके टॉक्सिक इफेक्ट भी हो सकते हैं एंड uh, फिर इसका यूज़ भी नहीं है क्योंकि पॉसिबिलिटी है कि अगर ये छः घंटे से ज़्यादा हो जा रह जाएगा तो किसी भी रीज़न से आप कंसेप्शन होने के चांसेस भी बढ़ सकते हैं, तो इसे छः घंटे से पहले रिमूव कर लेते हैं, ठीक है। तो इसके एडवांटेजेस क्या होते हैं गाइस? एडवांटेज ज़्यादा से ज़्यादा बेटर एडवांटेज है, कोई ज़्यादा रिस्क नहीं होता, आप इजीली इसे यूज़ कर सकते हैं। डिसएडवांटेज क्या है गाइस? डिसएडवांटेज में आसानी से इसे इंसर्ट नहीं किया जा सकता क्योंकि इंसर्शन जो है इजी नहीं है। इसमें इंसर्शन के लिए आपको किसी मेडिकल प्रैक्टिशनर से एक ना एक बार पहले आपको इसका डिमॉन्स्ट्रेशन लेना पड़ेगा ताकि आपको यूज़ करने का मेथड पता चले, ठीक है। और if left long time inside vagina may cause toxic, अगर ज़्यादा लंबे समय तक ये रह गया वेजाइना के अंदर तो इसके टॉक्सिक इफेक्ट होते हैं, ठीक है। तो इसे जल्दी से रिमूव करके इसे साफ़ करके रख लिया जाता है। इसके साथ हाइजीन बहुत ज़रूरी है, अगर आप इसे हाइजीनिक तरीके से नहीं रखेंगे, साफ़ नहीं रखेंगे तो दोबारा यूज़ करने पर आपको कोई भी वेजाइनल इन्फेक्शन हो सकता है, कोई डिजीज़ हो सकती है, ठीक है। इसमें टाइम चाहिए होता है, इसे इंसर्ट करने के लिए टाइम चाहिए होता है, आप इजीली इसे कंडोम्स की तरह जल्दी से नहीं पहन सकते हैं। और कुछ लोग होते हैं जो सिंथेटिक रबर से सेंसिटिव होते हैं, तो पॉसिबिलिटी है कि सेंसिटिविटी की वजह से उन्हें ईचिंग या इरिटेशन हो सकती है इसे यूज़ करने में, ठीक है। तो ये हो गया diaphragm, ये हो गया diaphragm और ये हो गया कॉन्डम्स, ठीक है। तो तीसरा फिजिकल मेथड है गाइस वेजाइनल स्पंज, ठीक है। ये ट्रेड नेम टुडे के नाम से मार्केट में अवेलेबल है, ठीक है, मिलता है। ये पॉलीयूरिथेन स्पंज होता है, पॉलीयूरिथेन का बना होता है, ठीक है। सैचुरेटेड विद स्पर्मीसाइड, इसमें स्पर्मीसाइड मिला हुआ होता है, तो ये diaphragm की तरह भी काम करता है, ये सर्विक्स एरिया को ढक देता है। ये कुछ इस तरीके से होता है गाइस, ये कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है। और ये शेप में थोड़ा सा हैवी होता है, ठीक है। यहाँ पर एक ये, एक एक्सटेंशन बना होता है जिससे आप इसे पुश कर सकते हैं अंदर वेजाइनल सर्विक्स एरिया में। तो ये सर्विक्स एरिया को ढक देता है और इस हिस्से में स्पर्मीसाइड जो होता है, सैचुरेटेड स्पर्मीसाइड को इंसर्ट किया जाता है ताकि ये सर्विक्स एरिया को ढक भी दे और आने वाले किसी भी स्पर्म को, वेजाइनल एरिया में आने वाले किसी भी स्पर्म को जो है किल कर सके, ठीक है। इसकी ये क्वालिटी होती है।
लेकिन इसकी इफेक्टिवनेस diaphragm से ज़्यादा नहीं होती, diaphragm ज़्यादा इफेक्टिव होता है इस वेजाइनल स्पंज से, ठीक है। और ये जो होता है इसका इसका एरिया जो होता है ये 5 टू 2.5 सेंटीमीटर होता है, ठीक है। और ये इंडिया में यूज़ नहीं होता है, ठीक है, तो इसकी अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा इंडिया में नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया गाइस barrier method. कौन सा barrier method? Physical method. Physical method में क्या है? Condom, diaphragm and vaginal sponge. Okay guys, दूसरा मेथड है केमिकल मेथड। केमिकल मेथड में गाइस क्या होता है कि barrier method का दूसरा मेथड है, barrier method में ही दूसरा मेथड केमिकल मेथड, जिसमें केमिकल मिला होता है जो कि एक स्पर्मीसाइड होता है, जिसका काम होता है वेजाइनल एरिया में डिपॉजिटेड स्पर्म को किल कर देना, ठीक है। और ये अवेलेबल किस किस फॉर्म में होते हैं? फोम्स के फॉर्म में होते हैं, ठीक है, फोम टैबलेट्स के फॉर्म में होते हैं जो कि वेजाइनल एरिया में इंसर्ट करते ही डिजॉल्व हो जाती हैं और उस एरिया में जाके स्टिक हो जाती हैं। और इन केस अगर कोई स्पर्म प्रेजेंट है ऑलरेडी तो वो वहाँ पर किल हो जाता है। और इन केस अगर आप इसे पोस्ट कॉइटल यूज़ करते हैं, बाद में यूज़ करते हैं, तो वो डिपॉजिटेड स्पर्म को वहाँ जाकर, वहाँ वेजाइनल एरिया में जाकर डिजॉल्व हो जाती है और प्रेजेंट स्पर्म को किल कर देती है, ठीक है। ये फोम में, क्रीम के फॉर्म में भी अवेलेबल होता है, जिसे आपको एप्लीकेटर की मदद से, पेस्ट, क्रीम, जेलीज के फॉर्म में होता है, एप्लीकेटर की मदद से आपको इसे उस एरिया में सरफेस पे लगाना होता है, ठीक है, वेजाइनल एरिया में लगाना होता है, ठीक है। सपोजिटरीज के फॉर्म में भी होता है, ठीक है। सॉल्युबल फिल्म के भी फॉर्म में, ऐसी फिल्म्स भी आती हैं जिसे आप इंसर्ट करते हैं तो वो सॉल्युबलाइज हो जाती हैं उस एरिया में, ठीक है। और प्रेजेंट डिपॉजिटेड स्पर्म को वेजाइनल एरिया में डिपॉजिटेड, वेजाइनल एरिया में, ये वेजाइनल एरिया है गाइस, ठीक है, यहाँ पर स्पर्म डिपॉजिट होता है तो इस एरिया में प्रेजेंट स्पर्म को किल कर देती हैं, ठीक है। ये सरफेस एक्टिव एजेंट होते हैं, यानी कि ये स्पर्म की सरफेस पे जाकर चिपक जाते हैं या बैठ जाते हैं, ठीक है। और क्या काम करते हैं? Attach to the spermatozoa, spermatozoa से अटैच हो जाते हैं, उनकी सरफेस पे काम करते हैं और उनकी ऑक्सीजन की इंटेक को, स्पर्म की ऑक्सीजन की इंटेक को रोक देते हैं, जिसकी वजह से ऑक्सीजन इंटेक नहीं मिलती, ऑक्सीजन नहीं मिलती है स्पर्म को और ऑक्सीजन जो है, स्पर्म जो है जिंदा नहीं रह पाते हैं, ठीक है। लेकिन ये इफेक्टिव कब होते हैं? जब आप इसे निरोध के साथ यूज़ करते हैं। आप ऐसे यूज़ करेंगे तो इफेक्टिवनेस है बट बहुत ज़्यादा इफेक्टिवनेस नहीं है, लेकिन अगर आप इसे निरोध के साथ यूज़ करेंगे, यानी कि फिजिकल मेथड के साथ यूज़ करेंगे, तो ये ज़्यादा इफेक्टिव है, ठीक है। डिसएडवांटेज क्या है? बहुत हाई फेलियर रेट है, यानी कि बहुत इफेक्टिव नहीं है, ठीक है। मत तुरंत इसे तुरंत यूज़ करना चाहिए, इवन बिफोर से, before intercourse and after intercourse आपको इसे तुरंत यूज़ करना चाहिए। कुछ लोगों को इसमें माइल्ड इरिटेशन होता है, हर आदमी सेंसिटिव इनसेंसिटिव नहीं होता है, बहुत लोगों का को सेंसिटिविटी होती है क्रीम्स एंड जेलीज या किसी केमिकल से, तो सेंसिटिविटी हो सकती है, ठीक है। और माइल्ड बर्निंग सेंसेशन हो सकता है, हल्का सी जलन हो सकती है, ठीक है, खुजली हो सकती है। और ये तब तक फुल प्रूफ नहीं है जब तक आप इसे barrier method के साथ यूज़ नहीं करते हैं, तो ये फुल प्रूफ नहीं है, ठीक है। और अब तीसरा बचता है गाइस कंबाइंड मेथड, तीसरा है कंबाइंड। इसमें भी जैसे हम आपको मेंशन कर चुके हैं कि अगर आप इसे निरोध के साथ यूज़ करते हैं, निरोध क्या है, फिजिकल मेथड है, ठीक है, और ये क्या है, केमिकल मेथड है, यानी कि कंबाइंड में क्या होता है, फिजिकल एंड केमिकल मेथड को जब आप दोनों को साथ में यूज़ करते हैं तो वो कंबाइंड मेथड बन जाता है, ठीक है। तो तीसरा मेथड है कंबाइंड मेथड। तो कंबाइंड मेथड अगर आप यूज़ करते हैं तो बेटर है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट इफेक्टिवनेस, इफेक्टिवनेस के लिए आपको फिजिकल मेथड को केमिकल मेथड के साथ यूज़ करना चाहिए। तो ये हो गया complete guys barrier method. Next lecture में हम आपको इंट्रा यूट्राइन डिवाइसेस के बारे में डिस्क्राइब करेंगे। Okay guys, thank you so much.